अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। संत कबीरदास जी ने कहा है कि कबीरा जीवन कुछ नहीं, खिन खाना खिन मीठ, कल ही अलहज मारिया आज मसाना ठीठ। अर्थात ये जीवन कुछ नहीं है, पल भर में खारा है तो पल भर में मीठा है। कल जो योद्धा युद्ध भूमि में दूसरों को मार रहा था, आज वह स्वयं ही शमशान में मरा पड़ा है। वास्तव में ये जीवन आने और जाने का एक खेल है। इस खेल में सदा जीतते रहने के लिए व पास-विद्-आनर होने के लिए हमें किस अभ्यास की आवश्यकता है, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य है प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। तो सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है। वैसे आज हम बात करेंगे 29 दिसंबर 1989 के महावाक्यों पर। इसका टॉपिक है पढ़ाई का सार, आना और जाना। परमात्मा कहते हैं कि सभी बच्चे मुरली और मिलन के चात्रक हैं। ऐसे चात्रक सिवाय ब्राह्मण आत्माओं के और कोई हो नहीं सकता। यह ज्ञान मुरली और परमात्मा मिलन न्यारा और प्यारा है। दुनिया की अनेक आत्माएं परमात्मा मिलन की प्यासी हैं, इंतज़ार में हैं, लेकिन आप ब्राह्मण आत्माएं दुनिया के कोने में गुप्त रूप में अपना श्रेष्ठ भाग्य प्राप्त कर रहे हो, क्योंकि दिव्य बाप को जानने अथवा देखने के लिए दिव्य बुद्धि और दिव्य दृष्टि चाहिए, जो बाप ने आप विशेष आत्माओं को दी है। इसलिए आप ब्राह्मण ही जान सकते और मिलन मना सकते हो। फिर सब पढ़ाई और मिलन, इन दोनों को केवल ब्राह्मण आत्माएं ही समझ सकती हैं, अन्य आत्माएं नहीं। इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
हम सब ब्राह्मण आत्माओं को संगम युग पर दो भाग्य प्राप्त होते हैं, एक भगवान के डायरेक्ट महावाक्य सुनने का और दूसरा उनसे मिलन मनाने का।
क्योंकि किसी भी कोने में बैठी हुई ब्राह्मण आत्मा को परमात्मा के द्वारा दिव्य दृष्टि, दिव्य बुद्धि का वरदान मिलता है। तो जब हमें ये वरदान मिल जाता है तो हम किसी भी स्थान पर रहते हुए परमात्मा के महावाक्य सुनते भी हैं, पढ़ते भी हैं और साथ-साथ उनसे मिलन भी मनाते हैं। जब सन्मुख में आते हैं तो डायरेक्ट उनके महावाक्य कानों में आते हैं, सुनते हैं और यहाँ पर अनुभव करते हैं कि बाबा कैसे साकार माध्यम में प्रवेश होते हैं, उनके द्वारा हमारा मिलन होता है और उनके द्वारा उच्चारित महावाक्य हम सुनते हैं।
जी।
और अपने अपने भिन्न भिन्न स्थानों पर कोने कोने में रहते हुए भी जब ये महावाक्य हम सुनते हैं तो ऐसे लगता है परमात्मा की पढ़ाई हम पढ़ रहे हैं और परमात्मा से मिलन मना रहे हैं। आधार है दिव्य दृष्टि, दिव्य बुद्धि।
वैसे परमात्मा कहते हैं कि दिल में यह नशा है कि हम अपने बाप के घर में अथवा अपने घर में आए हैं। ऐसे नहीं कहेंगे कि हम आश्रम में आए हैं, अपने घर में आए हैं, ऐसे समझते होना अधिकार की निशानी है अपनापन। अपने बाप के पास आए हैं, अपने परिवार में आए हैं, मेहमान बन कर के नहीं आते, लेकिन बच्चे आए हैं अपने घर में। चाहे चार दिन के लिए आए हो, लेकिन समझते हो मधुबन अपने स्थान पर पहुँचे हैं, तो यह आना और जाना। आप ब्राह्मणों की जो पढ़ाई है वह मुरलीधर की जो मुरली है, उसका सार यह दो शब्द ही है, आना और जाना।
परमात्मा हम सब बच्चों को कहते हैं, जो बच्चे अपने अपने स्थान से मधुबन घर में आते हैं परमात्मा से मिलन मनाने के लिए, वो बच्चे बन करके आते हैं, मेहमान बन करके नहीं, क्योंकि उनको अपनेपन का, अधिकार का अनुभव होता है। हम परमात्मा हमारे पिता हैं और हम पिता के घर में जा रहे हैं, तो यहाँ पर आते ही वो बहुत परिवार की तरह रहते हैं। भले रहते हुए अपने अपने स्थानों पर हैं, अपने अपने घरों में हैं, लेकिन जब यहाँ पर दो चार छः दिन के लिए भी आते हैं तो उनको ये महसूसता आती है कि हम अपने घर में अपने पिता से मिलने के लिए आए हैं और अपनेपन की वो फीलिंग करते हैं। तो परमात्मा कह रहे हैं वास्तव में सारी पढ़ाई का ही सार है कि हम आए हैं फिर हम जाएंगे। एक है हद का आना जाना, जो मधुबन में आते हैं, मधुबन में रिफ्रेश होते हैं, बाबा से मिलते हैं, फिर चले जाते हैं।
जी।
ऐसे ही परमात्मा कहते हैं इस शरीर में आत्मा आई है और फिर इस शरीर को छोड़ करके दूसरे शरीर में जाती है। तो सारी पढ़ाई का सार तो उस आत्म स्थिति के आधार से शरीर लेना और शरीर छोड़ना, आना और जाना, ये भी ऐसे ही लगता है जैसे हम स्थूल में कहीं आते हैं और कहीं से जाते हैं।
जी। परमात्मा कहते हैं कि कर्म योगी का अर्थ ही है मैं अशरीरी आत्मा।
शरीर के बंधन से न्यारी हूँ, कर्म करने के लिए कर्म में आती हूँ और कर्म समाप्त कर कर्म संबंध से न्यारी हो जाती हूँ। संबंध में रहते हैं, बंधन में नहीं रहते। तो यह क्या हुआ? कर्म के लिए आना और फिर न्यारा हो जाना। तो सब इस आने और जाने को स्पष्ट करें।
ये हमारी कर्मयोगी स्टेज है। कोई भी कर्म जब हम कर्म क्षेत्र पर करते हैं तो जैसे मैं आत्मा इस शरीर में प्रवेश होकर इन कर्मेंद्रियों का आधार लेकर के ये कर्म कर रही हूँ, कर्म पूरा हुआ, अपनी अशरीरी स्टेज में हम स्थित हो गए, अपने ओरिजिनल स्वरूप में स्थित हो गए।
जी।
तो जैसे हम इस शरीर का आधार लेकर के कर्म किया, इस शरीर में आए और कर्म पूरा हुआ तो इस कर्म क्षेत्र से संबंध में आए और फिर संबंध से न्यारे हो गए।
जी।
कर्म बंधन में नहीं बांध रहा है, कर्म कर रहे हैं लेकिन आत्मा इस शरीर की कर्मेंद्रियों से कर रही है, वो अलग है, ये अलग है।
जी।
तो ये जब अभ्यास होता है तो जैसे हम शरीर में आए और शरीर से अलग हो गए, यही अभ्यास पूरी पढ़ाई का सार है। कोई भी कर्म बंधन या कोई भी संबंध का बंधन आत्मा को अपने बंधन में न बांध ले, इसके लिए यही अभ्यास करना कि मैं शरीरी आत्मा हूँ, मैं शरीर का आधार लेकर के कर्म करती हूँ, कर्म पूरा हुआ फिर इससे मैं अलग हो जाती हूँ। तो आना और जाना ये अभ्यास है।
परमात्मा की कहते हैं कि कोई भी किसी के वश हो जाता है तो वश हुई आत्मा मजबूर हो जाती है और मालिक बनने वाली आत्मा कभी किससे मजबूर नहीं होती, अपने स्वमान में मजबूत होती है। कई बच्चे अभी भी कभी-कभी किसी न किसी कर्म इंद्रिय के वश हो जाते हैं, फिर कहते हैं आज आँख ने धोखा दे दिया, आज मुख ने धोखा दे दिया, दृष्टि ने धोखा दे दिया। परवश होना अर्थात धोखा खाना और धोखे की निशानी है दुख की अनुभूति होना। तो सब इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
जब आत्मा इन कर्मेंद्रियों के वशीभूत हो जाती है, इनके अधीन हो जाती है, जब वो अपने को भूल जाती है कि मैं शरीरी आत्मा इस शरीर में प्रवेश होकर के कर्म कर रही हूँ, तो ये विस्मृति होते ही कर्म इंद्रियों के वो अधीन हो जाती है।
जी। जी।
जैसे कोई व्यक्ति किसी के वशीभूत होता है तो वो मजबूर हो जाता है, जैसा मालिक चाहे वैसा उसको करना पड़ता है।
हम्म।
ऐसे ही अगर हम इन कर्म इंद्रियों के अधीन हो गए, वशीभूत हो गए, तो कर्म इंद्रियों अनुसार आत्मा को बंधना पड़ता है। इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं, कोई भी आँख, नाक, मुख, कान, हाथ, ये जो हमारी ज्ञान इंद्रिय, कर्म इंद्रिय हैं, कोई भी कर्म इंद्रिय आत्मा को अधीन न बनाए। उसके लिए अभ्यास करो कि मैं आत्मा इस शरीर में आई, मैंने इन कर्म इंद्रियों का आधार लिया और मैं न्यारी हो गई।
जी।
अगर वश हो जाएंगे तो कहेंगे आज आँख ने धोखा दे दिया, आज मुझे मुख ने धोखा दे दिया, आज मेरे हाथों ने मुझे धोखा दे दिया। कहीं न कहीं गलत कार्य हो जाएगा और फिर उसके कारण धोखा खाएंगे तो दुख की अनुभूति होगी।
बिल्कुल।
इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं मालिक बन करके कर्म इंद्रियों का आधार लो, कर्म करो और इससे न्यारे हो जाओ।
बिल्कुल। परमात्मा इसी से संबंधित कहते हैं कि धोखा खाना चाहते नहीं हैं, लेकिन न चाहते हुए भी कर लेते हैं। इसको ही कहा जाता है वशीभूत होना। दुनिया वाले कहते हैं चक्कर में आ गए, चाहते भी नहीं थे लेकिन पता नहीं कैसे चक्कर में आ गए। आप स्वदर्शन चक्रधारी आत्मा किसी धोखे के चक्कर में नहीं आ सकती, क्योंकि स्वदर्शन अनेक चक्कर से छुड़ाने वाला है। बस अब स्वदर्शन चक्र के इस महत्व को स्पष्ट करें।
कई बार हम इंद्रियों के गुलाम होकर के, वशीभूत होकर के जो इसके चक्र में आ जाते, कहते ये इसके चक्कर में आ गया, इस व्यक्ति के चक्कर में आ गया, इस कर्म इंद्रियों के चक्कर में आ गया।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं चक्कर में आने वाली आत्मा जो अधीन हो गई, परवश हो गई, वो तो धोखा खा ही रही है। लेकिन आप बच्चों को स्व का दर्शन हुआ है। स्व का दर्शन माना आत्मा का दर्शन।
जी।
जब हमने अपने आत्मा को देखा है, आत्मा कैसे सृष्टि चक्र के अंदर पार्ट बजाती है, उसके पूरे चौरासी जन्मों का ज्ञान जब अंदर स्मृति में रहता है कि मैं आत्मा सतयुग आदि से लेकर के कलयुग अंत तक शरीर लेती और शरीर छोड़ती हूँ, ये हमें दर्शन हो जाता है।
हम्म।
तो हम न्यारे होकर के इन कर्मेंद्रियों का आधार लें और इससे अलग हो जाएं।
जी।
आधार लिया, कर्म किया, फिर न्यारे हो गए। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं जो इस स्वदर्शन चक्र में सदा रमण करते हैं, उसका दर्शन करते हैं, वो किसी भी चक्कर में नहीं आते, कर्मेंद्रियों के कभी अधीन नहीं होते। कर्म इंद्रियों के अधीन होना ही चक्कर में आना है। और ये भिन्न भिन्न चक्कर आत्मा को ऐसे चक्र व्यूह में फंसा देते हैं जो अंदर से वो दुखी होती रहती है, परेशान होती रहती है।
जी।
इसलिए परमात्मा हमको इस चक्रव्यूह से, अनेक देहधारियों के चक्र में जो हम सब फंसे हुए हैं उनसे निकालने के लिए कहते हैं शरीर में आओ और फिर शरीर से अलग हो जाओ।
परमात्मा कहते हैं कि अनेक प्रकार के दुख के चक्करों से बचने के लिए सोचते हैं इस सृष्टि चक्र से निकल जाएं, लेकिन सृष्टि चक्र के अंदर पाठ बजाते हुए अनेक दुख के चक्करों से मुक्त हो जीवन मुक्त स्थिति को प्राप्त कर सकते हैं।
यह कोई नहीं जानता। सब जीवन मुक्त स्थिति को थोड़ा स्पष्ट करें।
लोग जब इस चक्र में शरीर के बंधनों में आते आते बहुत दुखी हो जाते हैं, परेशान होने लगते हैं, तो भगवान से प्रार्थना करते हैं, तुम मुझे इस जन्म मरण के चक्कर से ही छुड़ा दो, मैं मुक्ति में या मोक्ष में चला जाऊं।
जी।
परमात्मा कहते हैं दुख के कारण तुम मुक्ति चाहते हो, लेकिन इन दुखों से, इन चक्करों से, अनेक प्रकार के दुख के चक्करों से हम बचे हुए हैं।
हम्म।
इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं कि आत्मा कभी भी इस चक्र से छूट नहीं सकती, क्योंकि वो अनादि अविनाशी है। सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, जब जिसका पार्ट है उस आत्मा को परमधाम घर से इस सृष्टि पर आना ही है। लेकिन आ कर के फिर विकारों के अधीन होकर के, कर्मेंद्रियों के अधीन होकर के जब वो दुखी हो जाती है, तब सोचती है मैं आऊँ ही नहीं चक्र में, छूट जाऊँ इसे।
हम्म।
परमात्मा कहते हैं कोई भी आत्मा इस चक्र से नहीं छूटती, लेकिन अगर वो आने और जाने का मालिक बन करके कर्म करने का अभ्यास कर ले तो दुखों से वो छूट सकती है।
जी।
जीवन में आएगी, लेकिन कोई भी बंधन देह का, संबंधों का, कर्म का, कर्मेंद्रियों का मुझ आत्मा को अपने अधीन नहीं करेगा। तो हम दुखों से छूट जाएं, विकारों से मुक्त हो जाएं, वो है जीवन में रहते जीवन मुक्त स्टेज।
जी।
उस स्टेज को हम प्राप्त कर सकते हैं, मोक्ष आत्माओं को नहीं मिलता।
परमात्मा इसी से संबंधित कहते हैं कि आप चैलेंज करते हो कि हम आपको जीवन में मुक्ति डबल दिला सकते हैं, जीवन भी हो और मुक्ति भी हो। ऐसी चैलेंज की है ना। नशे से कहते हो कि जीवन मुक्ति आपका और हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, तो स्वदर्शन चक्रधारी अर्थात दुख के चक्करों से मुक्त रहने वाले और मुक्त करने वाले।
हम लोगों का एक बहुत सुंदर पहले का स्लोगन बना हुआ है, लक्ष्य हमारा जीवन मुक्ति, मार्ग हमारा शुद्ध प्रवृत्ति।
जी।
हम प्रवृत्ति में रहें, जीवन में रहें, घर गृहस्थ में रहें, लेकिन हम विकारों से, बुराइयों से, दुखों से मुक्त रहें। प्रवृत्ति में रहते हुए भी परवृत्ति में रहें। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं, जब वृत्ति इससे परे रहती है, कोई भी आकर्षण में, कोई भी बंधन में नहीं बनती है, ये जब पुरुषार्थ आत्मा करती है, तब वो अपने जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव कर सकती है। जीवन में रहेगी लेकिन इन बुराइयों से, दुखों से छूटी हुई रहेगी। तो यही ज्ञान है, यही सारी पढ़ाई का सार है।
बिल्कुल, परमात्मा कहते हैं कि पढ़ाई अर्थात ज्ञान का सार क्या है। कर्मातीत बन घर जाना है और फिर राज्य करने का पाठ बजाने अपने राज्य में आना है।
यही ज्ञान का सार है ना। तो जाना और आना यही ज्ञान और योग है। इसी अभ्यास में दिन रात लगे हुए हो। वह सब ज्ञान के सार को थोड़ा और स्पष्टता से बताएं।
क्योंकि परमात्मा जो हमें पढ़ाई पढ़ा रहे हैं, जो हम पुरुषार्थ कर रहे हैं आत्म अभिमानी स्थिति में रहने का, इसके पीछे एक ही लक्ष्य है कि आत्मा अपनी संपन्नता को, जिसको कर्मातीत स्टेज कहते हैं, उस कर्मातीत स्टेज को प्राप्त करे और अपने वापस घर जाए, परमधाम घर में जाए।
जी। जी।
लेकिन जा कर के वहाँ बैठ नहीं जाना, फिर से पार्ट में आना, सतयुग के अंदर फिर से राज्य घराने में आकर के अपना पार्ट बजाना।
हम्म।
तो परमात्मा कह रहे हैं सारी पढ़ाई का ज्ञान और योग का सार यही है कि हम संपन्न बने, कर्मातीत बने और अपने घर जाएं।
जी।
और फिर जब वापस घर जाएंगे तो फिर नई दुनिया जब सर्किल फिर से प्रारंभ होगा, फिर हम वहाँ आएंगे। तो जाना और आना यही हमारे पुरुषार्थ का लक्ष्य है।
वैसे परमात्मा ने कहा कि यही ज्ञान और योग भी है, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
क्योंकि ज्ञान और योग जो हम कर रहे हैं, जो हमें पढ़ाया गया कि आप एक आत्मा हैं, आपका असली घर परमधाम है, आप इस सृष्टि नाटक में पार्ट बजाने के लिए आए हैं, अब वापस जाने का समय है, ये ज्ञान है।
जी।
और जब हम कर्मातीत बनने की बात करते हैं तो उस संपूर्ण स्टेज को प्राप्त करने के लिए परमात्मा के साथ हमारा कनेक्शन है, योग है।
जी।
योग के बिना हम संपन्न नहीं बन सकते।
हम्म।
अपनी जो विकारों की अनेक प्रकार की बुराइयों का आवरण आया है, संस्कार बन गए हैं, उन संस्कारों को समाप्त करके ही आत्मा अपनी संपन्नता को प्राप्त कर सकती है।
जी।
उसके लिए योग चाहिए। तो जब ज्ञान और योग की शक्ति है तब हम आत्मा पावन बन करके कर्मातीत होकर के घर चलेंगे। और जब चलेंगी तो उसके बाद जब राज्य में आएंगी तो ज्ञान और योग की शक्ति के आधार से ही हमें श्रेष्ठ पद मिलेगा।
जी। परमात्मा आगे कहते हैं कि खुशी से कौन जाएगा। जितना सदा यह आने और जाने का अभ्यास होगा, जब चाहो तब अशरीरी स्थिति में स्थित हो जाओ और जब चाहो तब कर्मयोगी बन जाओ। यह अभ्यास बहुत पक्का चाहिए। ऐसे ना हो कि आप अशरीरी बनने चाहो और शरीर का बंधन, कर्म का बंधन, व्यक्तियों का बंधन, वैभवों का बंधन, स्वभाव संस्कारों का बंधन अपनी तरफ आकर्षित करे। कोई भी बंधन अशरीरी बनने नहीं देगा। फिर सब खुशी से जाने की इस युक्ति को स्पष्ट करें।
आत्मा अंत समय में भी खुशी खुशी से शरीर से निकल करके घर कैसे जाएगी, उसके लिए परमात्मा कहते हैं बहुत काल से अभ्यास करो।
जी।
आत्मा ने इस शरीर में प्रवेश किया, कर्म किया और कर्म करके कर्म से न्यारे अशरीरी स्टेज में स्थित हो गई।
जी।
तो जब हम बहुत काल से ये अभ्यास करते हैं कि मैं आत्मा मालिक हूँ, मैंने इन कर्मेंद्रियों का आधार लिया, मैंने कर्मेंद्रियों का आधार लेकर के कर्म पूरा किया, फिर इससे अलग हो गई।
हम्म।
तो अशरीरी बनने का जिसने अच्छा अभ्यास किया है वो अंत समय में बहुत खुशी खुशी से वापस शरीर छोड़ करके जाएगा।
जी।
और अगर कोई बंधन उसको खींच रहा है तो जाने में, शरीर छोड़ने में भी बहुत मेहनत लगेगी।
बिल्कुल।
इसलिए अभ्यास करना है बहुत समय से, जो आत्मा ऐसे निकल जाए। बाबा एक शब्द बहुत अच्छा देते हैं, जैसे मक्खन से बाल निकल आता है, कोई भी मेहनत नहीं लगती, शरीर छोड़ने में भी मेहनत नहीं लगती।
हम्म।
अभ्यास ऐसा है कि मैंने शरीर का आधार लिया, मैं अलग हो गई। तो जब हम बहुत काल से अभ्यास करते हैं तो अंत काल जब हमें घर जाना है तो हम खुशी खुशी से शरीर रूपी कपड़े उतारेंगे और अपने घर चलेंगे।
परमात्मा के एग्जाम्पल देते हैं कि जैसे कोई टाइट ड्रेस पहनते हैं तो समय पर सेकंड में उतारने चाहें तो उतार नहीं सकेंगे, खिंचावट होती है क्योंकि शरीर से चिपटा हुआ है। ऐसे कोई भी बंधन का खिंचाव अपनी तरफ खींचेगा, बंधन आत्मा को टाइट कर देता है। इसलिए परमात्मा सदैव यह पाठ पढ़ाते हैं, निर्लिप्त अर्थात न्यारे और अति प्यारे, यह बहुत काल का अभ्यास चाहिए।
ये बहुत सुंदर अभ्यास है। और जैसे मिसाल दे करके परमात्मा हमें बता रहे हैं, कोई भी ड्रेस अगर हमने बहुत टाइट पहनी हुई है और हमें जल्दी जल्दी उसको बदलना है, चेंज करना है, तो उतारने में बहुत टाइम लगता है और परेशानी का अनुभव होता है।
जी।
ऐसे ही कई आत्माएं किसी न किसी बंधन में टाइट हो गई हैं, बंध गई हैं, तो घर जाने का जब समय आएगा तो उसको सहज बंधन मुक्त हो जाए, उसमें मेहनत लगेगी।
जी।
कोई देहधारी याद आ जाएगा, कोई सेवा याद आ जाएगी, कहीं पर कोई संबंध होंगे वो याद आ जाएंगे, कहीं संपत्ति छिपा के रखी हुई वो याद आएगी। तो शरीर छोड़ने के समय जब आत्मा इस शरीर से अलग होती है तो उस समय कई चीज़ें जहाँ जहाँ बुद्धि का बंधन होता है वहाँ पर खिंचती है, तो वो टाइट हो गई आत्मा, उससे निकलना उसके लिए मेहनत है। इसलिए पहले से ही इन सब बंधनों को काट दें। कोई भी मेरी वस्तु नहीं, कोई भी मेरा संबंध नहीं। जब ये स्थिति रहेगी, अभ्यास होगा, तब शरीर छोड़ने के समय एक सेकंड में इस शरीर से आत्मा अलग हो सकती है।
परमात्मा इसलिए कहते हैं कि पास-विद्-आनर बनना है तो इस अभ्यास में पास होना अति आवश्यक है और इसी अभ्यास पर अटेंशन देने में डबल अंडरलाइन करो, तभी डबल लाइट बन कर्मातीत स्थिति को प्राप्त कर डबल ताजधारी बनेंगे। परमात्मा कहते हैं कि ब्राह्मण बने, बाप के वर्षे के अधिकारी बने, गॉडली स्टूडेंट बने, ज्ञानी तो आत्मा बने, विश्व सेवाधारी बने।
यह भाग्य तो पा लिया, लेकिन अब पास विद ऑनर होने के लिए, कर्मातीत स्थिति के समीप जाने के लिए ब्रह्मा बाप समान न्यारे अशरीरी बनने के अभ्यास पर विशेष अटेंशन।
ब्रह्मा बाबा ने यही एक अच्छा अभ्यास किया, जो ऐसे शरीर से न्यारे हो गए जैसे कोई बोझ नहीं, कोई बंधन ही नहीं है।
जी।
मुरली सुना करके सब बच्चों से मिल करके कमरे में गए, सामने बच्चों को दृष्टि देते देते इस शरीर से अलग हो गए। अशरीरी बनने का बहुत समय का अभ्यास था। सहज रीति से कोई देह नहीं याद आए, संबंध नहीं याद आए, सब साथ थे, बाबा के सब साथ में थे, कोई भी व्यक्ति कोई भी संबंध ने बाबा को खींचा नहीं।
जी।
तो जब ये अभ्यास होगा तो हम पास विथ आनर बन सकेंगे, कर्मातीत बन सकेंगे, क्योंकि एक सेकंड का खेल होता है, अगर कहीं भी बुद्धि चली गई तो हम फेल हो जाएंगे।
बिल्कुल।
इसलिए पास विथ आनर होने के लिए, कर्मातीत होने के लिए हम सबको बहुत समय से अशरीरी बनने का अभ्यास करना है, उसकी प्रैक्टिस बाबा सिखा रहे हैं।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने संपूर्ण पढ़ाई के सार आने और जाने इस विधि को बहुत ही गुह्यता से समझा। स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि पढ़ाई का सार है कर्मातीत बनकर घर जाना है और फिर पाठ बजाने राज्य में आना है। यह आना और जाना ही ज्ञान और योग है। परमात्मा ने कहा कि स्वदर्शन चक्रधारी अर्थात दुख के बंधनों से मुक्त रहने वाले और मुक्त करने वाले, मालिक बनकर कर्मेंद्रियों से कर्म कराने वाले, धोखा खाने वाले नहीं। परमात्मा ने कहा कि पास विद ऑनर होने के लिए और कर्मातीत स्थिति के समीप जाने के लिए हमें ब्रह्मा बाबा के समान न्यारे और अशरीरी बनने का अभ्यास करना है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार। मुरलीधर की मुरली का सार, कर्म के लिए आना और फिर न्यारा हो जाना, जाना और आना, यही ज्ञान और योग है। पास-विद-आनर बनना है तो इस अभ्यास में पास होना अति आवश्यक है। ब्रह्मा बाप समान न्यारे अशरीरी बनने के अभ्यास पर विशेष अटेंशन। ब्रह्मा बाप ने सेवा को व कोई कर्म को छोड़ा नहीं, लेकिन न्यारे हो लास्ट दिन भी बच्चों की सेवा समाप्त की। कर्मातीत होने के पहले न्यारे और प्यारे रहने का अभ्यास का प्रत्यक्ष अनुभव कराया। स्वदर्शन चक्रधारी अर्थात दुख के चक्करों से मुक्त रहने और करने वाले।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।